हेलो स्टूडेंट, University News में आपका स्वागत है। अगर आप PhD करना चाहते हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए है, क्योंकि मैं PhD से रिलेटेड अपडेट लेके आते रहता हूं। जैसे मैंने फ़िलहाल में कई यूनिवर्सिटियों के PhD के Notification पर मैंने फुल टाइम वीडियो बनाया है। तो अगर आप PhD करना चाहते हैं तो आप यहाँ से हर अपडेट आपको मिलता रहेगा। यहाँ पे सेंट्रल University, स्टेट University और जो भी नेशनल इंपॉर्टेंस की संस्थान है, मैं इस पर PhD के से रिलेटेड अपडेट लेके आता रहता हूँ। तो अगर PhD आपका अगर करना चाहते हैं तो आप University News को सब्सक्राइब कर लें ज़रूर और शेयर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि कोई भी Notification हो आपको तुरंत मिले। तो चलिए चलते हैं न्यू Notification पर और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। नए Notification पे आ गए हैं। ये है IIIT Pune, जहां पर PhD का Notification जारी हुआ है, वो भी Fellowship के साथ, इंस्टीट्यूशन Fellowship है। तो इसी के बारे में आपको पूरा डिटेल्स में बताएंगे ताकि हर इंफॉर्मेशन आपके पास चला जाए और आप अप्लाई करें PhD के लिए। तो चलिए चलते हैं Notification पे और एक एक पॉइंट के बारे में आपको बताते हैं डिटेल्स में, ताकि कोई भी डाउट हो आपका क्लियर हो जाए। तो देखिए, ये 28 अप्रैल का ही ये Notification जारी हुआ है कि IIT Pune जो है यहाँ पे triple IT Pune technology, Indian Institute Indian Institute of Information Technology है पुणे में, इंस्टीट्यूट नेशनल इंपॉर्टेंस की संस्थान है, बता दें आपको। और नेशनल इंपॉर्टेंस है जहाँ पे PhD का Notification जारी हुआ है। और ये जो Notification है आपको देख लीजिए, यहाँ पे कई प्रकार के हैं। यहाँ पे ये जो Notification है टाइप ऑफ टू टाइप के है, ये इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूट PhD है यहाँ पे, और Visvesvaraya PhD scheme for electronics and IT के लिए है। और इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो 25 मई तक आप अप्लाई कर सकते हैं। 25 मई तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, 25 मई तक, ठीक है। 25 मई तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और ये हो गया research list of research area है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है और applied mathematics and data science है, इन सब्जेक्ट में निकला हुआ है। और फाइनेंशियल सपोर्ट जिसे Fellowship बोलते हैं कितना मिलेगा तो देख लीजिए आपको फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर में आपको अड़तीस हज़ार रुपया मिलेगा, अड़तीस हज़ार सात सौ पचास रुपया आपको मिलेगा टू इयर्स। और उसके बाद आपको मिलेगा थ्री इयर्स जो है वो तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये मिलेंगे। तो ये बात ध्यान रहे आपको, इतना पैसा मिलेगा आपको यहाँ पे। सिटी के अनुसार आपको एच आर ए मिलेगा। देखिए रिसर्च कंटीजेंसी जिसे बोलते हैं, आपको फुल टाइम वालों को मिलेगा यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार के आसपास में फुल टाइम वालों को मिलेगा। पूरा डिटेल्स में भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, प्रोस्पेक्टस दे सकते हैं। अगर यहाँ पे क्लिक करके प्रोस्पेक्टस भी पर भी आप जा सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ रहे हैं इससे पहले बता दूं कि अगर ये वीडियो इतना अच्छा लगा तो इसे सोशल मीडिया पर शेयर कर दें, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है जहाँ भी व्हाट्सअप में शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच जाए। अब चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं और ले जाते हैं, आपको Notification भी दिखा दें कि कैसा Notification में और क्या अपडेट है। तो देखिए मैं आ गया हूँ भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जो पुणे है, वहाँ उसकी वेबसाइट है। जैसा ही देखिए एडवर्टीज़मेंट है यहाँ पे, लेकिन आइएगा आप नीचे तो यहाँ पे पूरा एडवर्टीज़मेंट पोस्ट दे दिया है यहाँ पे, जिसके नीचे जाइएगा तो सब यहाँ पर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे। नीचे जाइए, नीचे जाइए, देखिए यहाँ पे एडवर्टीज़मेंट है और एडमिशन फॉर्म भी दिया है यहाँ पे। देखिए है एडमिशन ब्राउज़र भी है यहाँ पे PhD का, ये भी देख सकते हैं। तो जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा ओपन हो जाएगा। देखिए इंफॉर्मेशन ब्राउज़र ओपन हो गया है, यहाँ पे पूरा डिटेल्स में जानकारी दिया है, इसको पूरा डिटेल्स में सही से पढ़ लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दिया है यहाँ पे, रजिस्ट्रार के पास दिया है, इंपॉर्टेंट डेट भी यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद आपको दे दिया है यहाँ पे पूरा डिटेल्स जो मैंने ऑलरेडी बता दिया हूँ आपका, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट और जो भी है। The course of head deliver the following address पर आपको ये देख ली। एक important interested candidate eligible criteria submit the copy of the full fill of the application जो है फोटो साइज पासपोर्ट साइज, और यहाँ पर भेजना है आपको, देख लीजिए ये इन्फॉर्मेशन है, इसको एक बार सही से देख लीजिए एडमिट कार्ड किस तरह में हुआ। और ये IIIT के बारे में बताया गया है यहाँ पे, पूरी पूरी जानकारी यहाँ पे देख सकते हैं, प्रोग्राम के बारे में बताया गया है और किन किन सब्जेक्ट में होगा यहाँ पे दिया है। मैथमेटिक्स में एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन भी दे दिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दे दिया है, आपको मास्टर डिग्री होना चाहिए रिलेवेंट सब्जेक्ट में। Admission mode of the institution जो होगा आपके पास UGC NET है, ऑप्टेंट है, इंस्पायर कोई भी है तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, सेल्फ स्पॉन्सर भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ये सब है यहाँ पे। और विश्वेश्वरैया Fellowship के तहत भी आपको there are five full time seat है, पाँच है यहाँ पे, तो ये भर सकते हैं। यहाँ पे फाइनेंशियल सपोर्ट भी आपको जैसा कि बता दिया इतना ही मिलेगा, पहले ही बता दिया हूँ मैं। फाइनेंशियल सपोर्ट प्रपोजल आप दीजिए कहीं भी आपको जाने के लिए प्रोग्राम में, वहाँ पर फाइनेंशियल सपोर्ट मिलेगा आपको अब्रॉड में पूरा में। Term and condition full time के लिए ही दिया गया है यहाँ पे, देख सकते हैं यहाँ पे, और पूरा डिटेल्स है यहाँ पे। विश्वेश्वरैया के बारे में भी है। एडमिशन प्रोसीजर जो है ये देखिए इंपॉर्टेंट है कि आपको यहाँ पे syllabus of the written test भी होगा, तो यहाँ पर दिया है based on the written test shall be NET GATE के अनुसार होगा। इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में सब दिया है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी दे दिया है। एप्लीकेशन यहाँ पर टोटल फी जो लगेगा वो भी दे दिया है हॉस्टल फी के साथ, और इस तरह से भी टोटल दे दिया है। यहाँ पर सब इन्फॉर्मेशन है, तो इसको एक बार और से देख लीजिएगा सही से। तो ये रहा PhD से related update IIIT Pune का। इस तरह के अपडेट के लिए आप University News को subscribe कर लें अगर नहीं किया है, और subscribe कर लिया है तो आप कंटिन्यू वीडियो वॉच करते रहिए। और मिलते हैं एक नए Notification के साथ, एक नए अपडेट में, एक नए वीडियो में। तब तक देखते ही रहिए University News।